Hello, very very good evening. मैं विवेक रावत आप सभी का Adda247 के CLAT and others law entrance exam platform पर दोस्तों मैं स्वागत करता हूं। और क्लैट के इस सीरीज में बच्चा हम आपके लिए डिस्कस कर रहे हैं ratio and proportion. सारा तड़का है बच्चों आपके लिए, ratio proportion भी है, सारे चैप्टर तो हैं ही, प्लस फिर हम हर वीक कम से कम चार से छह डीआई बच्चा हर वीक हम कंप्लीट कर रहे हैं, जो बहुत अच्छी बात है, जिससे आप अगर हमारे साथ कंसिस्टेंसी रहते हैं बच्चा तो आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है। एक बार फटाफट कमेंट कर दो, क्या सबको voice quality, picture quality, video quality सब परफेक्ट है? आज ratio and proportion को आगे बढ़ाएंगे। आप समझ रहे हैं शुरू से ही हम चैप्टर को बढ़ा रहे हैं ratio proportion. एक बार मैं दोबारा बता दूं, टीटीएस ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को हम डिस्कस करते हैं क्लैट के चैप्टर्स, और मंडे, वेनेसडे और फ्राइडे को डिस्कस करते हैं बच्चा सुबह 10 बजे मॉर्निंग 10 एएम हम DULLB, MSCT और अदर्स Law Entrance Exam के बच्चे क्वेश्चन। तो ratio and proportion, अनुपात और समानुपात में हम अगला टाइप करने जा रहे हैं। हम इसमें बहुत सारे टाइप कर चुके हैं, जो आज हम करेंगे बच्चा क्वाइन बेस्ड क्वेश्चन। कैसे होते हैं क्वाइन बेस्ड क्वेश्चन को कैसे किया जाता है और कैसे करना चाहिए, इन्हीं सबका डिस्कस करने के लिए बच्चा हम आज आपके साथ आए। ठीक है, तो एक एक क्वेश्चन को समझेंगे, बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी बच्चा आपको। अगर आप अच्छे से हमारे साथ जुड़े हुए हैं आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है, और इसका डायरेक्ट बेनिफिट मिलता है बच्चा आपको जब आप डिस्कस कर रहे होते हैं क्या डीआई, डेटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चन। और डीआई आप जानते हैं डीआई ही मेन है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी डिले नहीं करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन कैसे करने चाहिए। नंबर वन, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चा, आइए। A bag contains, first question पढ़ रहा हूं, a bag contains two rupees, one rupees and fifty paise coin. कोई बैग है, मान लीजिए भाई साहब हमने ये मान लिया, ये है हमारा बैग, और जिसमें क्या है आपको पता है, इसने बोला दो रुपए, एक रुपए पचास पैसे के कॉइन है। That is called coin based question. जिनका ratio कितना था फाइव वन फोर, अगर मैं उनका ratio निकालूं तो वो आया five ratio one ratio four. If the total value of the all coin, सारे कॉइन की वैल्यू निकाली तो वो तेरह सौ रुपए है। अब देखो ध्यान से, ये मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वो क्या बोला है, सारे कॉइन की वैल्यू है बच्चा तेरह सौ रुपए। Then find the number of coins of each type, तो हर प्रकार के कितने कॉइन है। ठीक है, क्लैरिटी, कोई डाउट किसी को एक बार कमेंट करो फटाफट, यस और नॉट। क्या सबको क्लैरिटी है, हाँ या ना?
तो ये बहुत ही प्यारे तरीके से क्वेश्चन को करना है। कैसे क्वेश्चन करना है आइए देखते हैं। नंबर वन, जब भी बच्चे ऐसे क्वेश्चन होते हैं आप बोलोगे तीन कॉइन है, एक रुपए के कॉइन है, नंबर टू दो पचास, दो रुपए के कॉइन है, नंबर टू वन रुपीज के कॉइन है, नंबर थ्री फिफ्टी पैसे के कॉइन है। किसी को इसमें कोई डाउट कमेंट करो फटाफट, यस और नॉट। तीन कॉइन है और जब नंबर ऑफ ratio पूछा गया फाइव वन फोर, तो पहले का ratio है फाइव, दूसरे का ratio है वन, तीसरे का ratio है फोर। बताइए क्या है, क्लैरिटी है फटाफट, यस और not, it is clear और नॉट। अब आपके पास दो अपॉर्चुनिटी है, दो मेथड है, दो वे हैं, दो अप्रोच है। पहला तरीका हुआ सर डिटेल कर लेते हैं। आप जानते हैं जब चीजें ratio में होती हैं तो आपको इस वेरिएबल मानने की आजादी है। आप मान सकते हैं फाइव एक्स, ये एक्स और ये फोर एक्स। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, क्या क्लैरिटी है? जब भी चीजें ratio में हो आप उसको कुछ वेरिएबल, वेरिएबल एज्यूम कर लो। तो पहले वाला जो कॉइन है, क्योंकि क्वेश्चन में साफ साफ मेंशन है नंबर्स ऑफ कॉइन है, जब चीजें नंबर्स ऑफ कॉइन में होती है हम कुछ भी वेरिएबल एज्यूम कर लेते हैं। फाइव एक्स, एक्स और फोर एक्स हमने एज्यूम कर लिया। अब देखिए इससे प्रॉफिट क्या होगा। जब आप बोलते हैं टोटल, जब मैंने टोटल कॉइन जब मैंने काउंट करना शुरू किया तो बच्चा वो आए तेरह सौ कॉइन, नहीं तेरह सौ रुपीज। जब मैंने टोटल रुपीज, टोटल अमाउंट मैंने काउंट करा तो वो आया तेरह सौ रुपए। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, कितना है तेरह सौ रुपए। पहला पॉइंट, जब वो तेरह सौ रुपए कॉइन आया, अब देखो ध्यान से कैसे करना है। अब आप बोलोगे सर तेरह सौ रुपए अगर ये कॉइन है, अमाउंट है, तो इसका मतलब सर दो रुपए के कॉइन है और फाइव एक्स कॉइन है, तो टोटल अमाउंट जिसको बोलते हैं धन कितना बैठा। सर एक बार बताइए, दो दो के कॉइन है और फाइव एक्स कॉइन है तो टोटल टेन एक्स हुआ कि नहीं, हाँ या ना? कोई डाउट किसी को? जब एक एक के कॉइन है और एक्स कॉइन है तो टोटल कितना अमाउंट आया, एक्स। जब पचास पैसे कॉइन है और चार कॉइन है, फोर एक्स कॉइन है, कितना फिफ्टी फोर जा ट्वेंटी। भाई जब फिफ्टी की मल्टीप्लाई फोर से करोगे, फाइव फोर जा ट्वेंटी, दो सौ एक्स पैसे, तो दो रुपए हुए कि नहीं, हाँ या ना? कमेंट करो फटाफट। क्लैरिटी, क्या सबको क्लैरिटी है? तो टोटल अमाउंट हो गया that is the thirteen x. तो थर्टीन एक्स बच्चा किसके इक्वल है, थर्टीन हंड्रेड के, तो एक्स किसके इक्वल है, हंड्रेड रुपीज के। कमेंट करो हाँ या ना, क्लैरिटी है या नहीं कि सौ एक्स की वैल्यू हो गई सौ। तो ये तो वेरिएबल तरीका है। हम आप जानते हैं जब हम डिटेल में अच्छे से मतलब चीजों को डिस्कस कर रहे होते हैं तो हम यूज नहीं करते ये सब वेरिएबल का। तो हम कैसे करेंगे आइए, तो आप बोलोगे अगर ये एक्स है तो आप इसको कैसे रीड करते हो, इसका मतलब इसके कितने कॉइन है फाइव हंड्रेड और इसके कितने कॉइन है हंड्रेड और इसके कितने कॉइन है फोर हंड्रेड। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट। फाइव हंड्रेड, हंड्रेड, फोर हंड्रेड, क्या है क्लैरिटी है? इसको मैं बाय ऑप्शन भी कर सकता हूं। सर हमने इतना डिटेल में क्यों सॉल्व किया?
हम बाई ऑप्शन भी तो कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन बाई ऑप्शन इसलिए नहीं करते क्योंकि एक तो वो हर बार सारे टाइप के कॉइन नहीं पूछता है, कोई जरूरी नहीं है कि सारे टाइप के कॉइन पूछे। दूसरा पॉइंट, वो एक पर्टिकुलर टाइम पूछ सकता है, इस वजह से। अच्छा, ये तो वो जनरल, पहले बताइए एक बार कमेंट करो फटाफट, क्या इसमें कोई डाउट है? फटाफट एक बार कमेंट करिए, क्या क्लैरिटी है या नहीं। अब हम कैसे यूज करते हैं, इसी को मैं दूसरे मेथड से यूज करूंगा बच्चा। इसी को सॉल्व करने का मेथड नंबर टू, बहुत ध्यान से देखिए इसी को कैसे सॉल्व करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि अप्रोच लगाएं सर, तो अप्रोच कैसे लगती है, आइए अप्रोच लगा रहे हैं, कैसे लगाएंगे अप्रोच। सबसे पहले नंबर ऑफ कॉइन कितना है, two rupees, one rupees and fifty पैसे, दो रुपए, एक रुपए और फिफ्टी पैसे, नंबर वन। और कॉइन है five ratio one ratio four, five ratio one ratio four. Comment करो, ये होगा नंबर्स ऑफ कॉइन। और टोटल मिला के अमाउंट कितना है, तेरह सौ रुपए। कमेंट करो फटाफट, यस और नॉट, क्या क्लैरिटी है, हाँ या ना, इट इज क्लियर और नॉट, किसी को कोई डाउट इसमें? बच्चा सबको क्लैरिटी है? जब दो रुपए, एक रुपए और पचास पैसे के कॉइन है, सबको, सभी को वेरी वेरी गुड इवनिंग बच्चा, और वो कॉइन किसमें है, फाइव वन फोर में, तो आपको क्या करना है, इनको वेरिएबल मानने से अच्छा इसी में एज्यूम कर लेना है कि हमने माना टोटल जो कॉइन है वो बच्चों कैसे हैं, वो टोटल कॉइन फाइव रुपीज ही है, मतलब दो, दो रुपए के कुल कॉइन पांच ही हैं, एक रुपए के कुल कॉइन एक ही है और पचास पैसे के कुल कॉइन चार ही हैं, हमने यही मान लेना। तो अगर सच में पचास पैसे के दो रुपए के कुल कॉइन पांच है तो कितना अमाउंट हो गया, दस रुपए। एक रुपए का कुल कॉइन एक रुपए कितना अमाउंट हुआ, एक रुपए। पचास पैसे के चार कितना, दो रुपए, टोटल हो गए तेरह रुपए। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, क्या क्लैरिटी है? तो थर्टीन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चा, थर्टीन रिप्रेजेंट कर रहा है, आप बोलेंगे थर्टीन हंड्रेड को, that is the hundred times, yes और नॉट. तो टोटल अगर पूछा जाए total coin, number of coin कितने कितने हैं, तो आप बोलेंगे इसके हैं hundred times, that is the five hundred, इसके भी है hundred time, that is the hundred, और इसके भी है hundred time, that is the four hundred. Comment करो फटाफट यस और नॉट, फाइव हंड्रेड, हंड्रेड, फोर हंड्रेड, क्या क्लैरिटी है, यस और नॉट? क्या कोई डाउट इसमें, फटाफट बताइए, क्या कोई डाउट किसी को? आगे क्वेश्चन लें और उससे और कंसेप्ट क्लैरिटी हो जाएगी। आइए, a bag contains two rupees, one rupees, कुछ और क्वेश्चन ले रहे हैं समझाने के लिए। अगर अभी भी कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हमें समझ में नहीं आया कि क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है, तो मैं और एक तरीका बता रहा हूं बच्चा, एक और तरीका है, मतलब और एक दो प्रैक्टिस करते हैं इससे। आइए, तो एक बैग है, वही सेम क्वेश्चन। अगर मैं देखूं तो बच्चा बैग वाले में ना दो टाइप की वैरायटी आती है, इसमें दो वैरायटी बनती है। पहली वैरायटी बनती है, पहली वैरायटी है वो क्वेश्चन होते हैं जब नंबर ऑफ कॉइन्स दिए होते हैं, और दूसरी वैरायटी के क्वेश्चन होते हैं जब टोटल कॉइन की जगह टोटल ये देता है कि कितने नंबर ऑफ कॉइन है और कितनी वैल्यू ऑफ कॉइन है। दोनों डिफरेंट चीजें। आओ मैं समझाता हूं। तो पहले है दो रुपए, फिर है एक रुपए के कॉइन, फिर है पचास पैसे के कॉइन। पॉइंट नंबर वन, तेरह बारह बारह, थर्टीन ट्वेल्व और टेन। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट। पॉइंट नंबर वन, उसी से चलते हैं। ये कितना है बच्चे, नंबर्स ऑफ कॉइन है। क्लैरिटी है सबको? अब दो रुपए के कॉइन है, मैं आपसे बोलूं कि आपके पॉकेट में दो रुपए के कॉइन है, कुल मिलाकर कितने कॉइन हैं? तेरह कॉइन है, थर्टीन। तो आपके पास छब्बीस रुपए हुए या नहीं? कमेंट करो यस और नॉट। अगर दो रुपए के कॉइन है और छब्बीस कॉइन, तेरह कॉइन है तो सर छब्बीस रुपए है। सर अगर आपके पास एक रुपए के कॉइन है, बारह कॉइन है तो बारह रुपए है, पचास पैसे के कॉइन है, दस कॉइन्स हैं तो पांच सौ पैसे हैं तो पांच रुपए हैं। बताओ फटाफट, that is the forty three, thirteen forty three. Comment करो क्या क्लैरिटी है। और एक्चुअल में कितने वैल्यू है? फोर थर्टी, ये तो क्वेश्चन में गिवन है, तो फोर्टी थ्री ही फोर थर्टी है, that is the ten times. Comment करो यस और नॉट। तो आप बोलोगे सर इसका मतलब क्या हुआ? सर इसके भी ten times, that is the one thirty, इसका भी ten times, that is one twenty, इसका भी ten times, that is hundred. Comment करो फटाफट, क्लैरिटी है या नहीं? वन थर्टी, वन ट्वेंटी और hundred. Option number C is the right answer. Comment करिए क्या क्लैरिटी है सबको? क्या कॉइन वाले क्वेश्चनों का कंसेप्ट क्लियर हुआ कि क्वेश्चन कैसे करने हैं? एक बार फटाफट बता दो। क्या कॉइन वाले क्वेश्चनों का कंसेप्ट क्लियर हो गया बच्चा? I think हो जाना चाहिए, अब कुछ भी नहीं बचना चाहिए। फिर भी कुछ बच्चे कहते हैं सर नहीं हो रहा है, तो हम एक क्वेश्चन और लेते हैं, एक बार दोबारा आइए, एक बार दोबारा लेते हैं, इसको समझो। अगर फिर भी बच्चे कहते हैं सर मुझे अभी भी क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है या क्वेश्चन क्लैरिटी नहीं है, तो मैं एक क्वेश्चन और लेता हूं। आओ, a bag contains, a bag contains one rupees fifty paise twenty five paise coin in the ratio five seven nine. वही चीज है देखा जाए तो। तो ये हम बनाते हैं बैग भैया जी, और यहां पर कॉइन है वन रुपीज, और 50 पैसे और 25 पैसे। कमेंट करो, क्लैरिटी है यस और नॉट। और ये है 5 ratio 7 ratio 9। क्या क्लैरिटी है? नंबर्स ऑफ कॉइन। और टोटल जब मैं नंबर लेके बैठा, टोटल नंबर लेके बैठा तो आ गए 430 रुपए। हाँ या ना बताओ फटाफट। 430 अमाउंट है, ये वैल्यू है। वैल्यू का मतलब क्या होता है? धन। सारे मैं ऐड कर दूं तो, तो बड़ी क्लियर सी बात है सर, पांच एक रुपए का जो कॉइन है वो 5 कॉइन है, साफ साफ मेंशन है। एक रुपए के 5 कॉइन है तो कितना होगा? 5 रुपए। 50 पैसे के 7 कॉइन है, सेवन थ्री फिफ्टी होता है, 3 रुपए 50 पैसे। नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव, दो रुपए पच्चीस पैसे। कमेंट करो फटाफट। कुल मिला के आठ दो दस, दस रुपए पिचहत्तर पैसे। क्या ये क्लैरिटी है सबको, हाँ या ना? कमेंट करिए। तो मैंने हर तरह के एग्जाम्पल से लिया, कोई जरूरी नहीं है कि हर बार डेटा परफेक्ट आए। डेटा ऐसा भी तो आ सकता है पॉइंटों में। अगर पॉइंटों में आएगा तो कैसे हैंडल करना है, परफेक्ट आएगा तो कैसे हैंडल करना है, सारी चीज का एग्जाम्पल ले रहा है। आइए समझते हैं। तो अगर ये 10.75 है बच्चा, तो हम क्या करते हैं, 10.75 एक तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है इसको, हाँ या ना? या आप ऐसे बोल सकते हैं 10.75 x इक्वल टू हो गया 430, तो x इक्वल टू हो गया 430 अपॉन 10.75। कमेंट करो हाँ या ना, यस और नॉट। क्या क्लैरिटी है? फटाफट बता दीजिए क्या है क्लैरिटी है। तो आप बोलेंगे 10.75, तो जब आप डिवाइड करेंगे, देखो अब यहां रखना, नंबर ऑफ कॉइन्स हमेशा परफेक्ट होते हैं, वो कभी पॉइंटों में नहीं होते। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, आप जब डिवाइड करोगे, इसको डिवाइड करा पॉइंट से, तो आप देखो 40 टाइम्स जा रहा है परफेक्ट, जाएगा परफेक्ट, नहीं जाएगा तो जाएगा कहां? तो इन्हें कहा find the number of coins each type. Generally वो ईच टाइप नहीं पूछता है, तो इसका भी 40 टाइम्स हो गया बच्चा कितना, 200 कॉइन। इसका भी 40 टाइम्स हो गया 280 कॉइन, और इसका भी 40 टाइम्स हो गया 360 कॉइन। कमेंट करो फटाफट ऐसा, क्या क्लैरिटी है सबको, यस और नॉट? एक बार फटाफट मुझे कमेंट चाहिए, क्या सबको क्लैरिटी है? आओ अब करते क्या बच्चा, थोड़ा सा और देखते हैं, बहुत प्यारा एक क्वेश्चन और, उसके बाद टाइप चेंज कर देंगे बच्चा। एक क्वेश्चन और देख रहे हैं, उसके बाद सारे टाइप कर देंगे, ठीक है।
आइए उसके बाद टाइप चेंज करते हैं, एक क्वेश्चन और देख रहा हूं। एक बैग में एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे के कॉइन है। नंबर वन, एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कॉइन है, क्वेश्चन में मेंशन है एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे, और कॉइन है दो तीन चार के ratio में। Total value of the all coin है 450। टोटल वैल्यू जो है, जो जिसको बोलते हैं टोटल धन राशि, इसको ऐसा बोल सकते हैं टोटल धन राशि। तो टोटल धनराशि है 450। कमेंट करो फटाफट, क्लैरिटी है सबको? टोटल धनराशि है बच्चा 450, ठीक है, ये टोटल धनराशि हो गई। तो वही करते हैं जबरदस्त तरीके से, सबसे बेस्ट। तो आप बोलोगे सर कैसे करें, आइए, तो आप बोलोगे करना क्या है सर, यहां रखो। तो अगर ये नंबर्स हैं तो आप बोलेंगे दो रुपए के दो कॉइन, पंद्रह मतलब डेढ़ रुपए होता है, बीस मतलब दो रुपए, four point five x equal to है फोर फिफ्टी के, तो x इक्वल टू है four fifty upon four point five, point लगाया, that is the hundred times, yes और नॉट. तो इसका भी हो गया हंड्रेड टाइम दो सौ, इसका भी हो गया हंड्रेड टाइम तीन सौ, इसका भी हो गया हंड्रेड टाइम चार सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ। कमेंट करो फटाफट, यस और नॉट. क्या क्लैरिटी है, हाँ या ना? कमेंट करें फटाफट। ये बहुत जबरदस्त तरीके से है ना। तो बच्चों इस तरह से आप ये कॉइन, अब इसमें मैंने आपको बताया था कॉइन वाले में बच्चा दो वैरायटी है, दो टाइप की वैरायटी है कॉइन वाले में। ये तो था वैरायटी नंबर वन, अब मैं वैरायटी नंबर टू ला रहा हूं, आओ समझो वैरायटी नंबर टू कैसे आती है, ध्यान से देखिए नंबर वन। आइए अब वैरायटी नंबर टू बहुत ध्यान समझना, क्वेश्चन को आप खुद ही समझ जाएंगे मैं वैरायटी नंबर टू क्यों बोल रहा हूं, वैरायटी नंबर टू से मतलब क्या है, समझना चीजों को। क्वेश्चन का स्टेटमेंट है a bag contains one rupees fifty paise and twenty five paise coin, ठीक है। अभी तक हम सारे क्वेश्चन में यही पढ़ते आ रहे हैं। तीन प्रकार के कॉइन है, एक रुपए, पचास पैसे, पच्चीस पैसे। The ratio of their value, value का ratio दे रखा है, पहला पॉइंट तो ये हुआ, point number one. The ratio of their value eleven thirteen six, ग्यारह तेरह छह। The total number of coin in the bag छह सौ दस, कुल कॉइन छह सौ दस है। आइए तो आप बोलोगे टोटल हो गया एक रुपए, पचास पैसे, पच्चीस पैसे, तीन टाइप के कॉइन है। तो ये ratio ऑफ their value का ratio है। मैं बताऊंगा इसको क्या मतलब होता है वैल्यू का। That is eleven ratio thirteen ratio six. Comment करो फटाफट यस और नॉट. क्या क्लैरिटी है इसमें, हाँ या ना? ये थोड़ा सा टेढ़ा है, थोड़ा सा समझने वाला पोर्शन है। नंबर वन, टोटल मिलाकर बैग में कितने रुपए हैं? बैग में है भैया जी कुल मिलाकर 610 कॉइन। यस और नॉट, हाँ या ना? आप देखना कैसे सॉल्व करते। 610 कॉइन है। अब दो वैरायटी है, एक वैरायटी वो होती है जिसमें यहां नंबर वैल्यू दे रखी होती है कि सर कुल मिला के हजार रुपए हैं, दो हजार का धन है, तीन हजार का धन है। और एक वैरायटी वो होती है जिसमें नंबर ऑफ कॉइन दिए होते हैं। तो ये दोनों एक दूसरे का रिवर्स ऑर्डर में है। क्या होता है रिवर्स ऑर्डर, इसको समझते हैं। आइए ध्यान से देखिए नंबर वन। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कॉइन है, मैंने आपसे बोला, और एक बात ध्यान से देखो, मैंने बोला एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे के कॉइन है और वैल्यू है ग्यारह तेरह छह। वैल्यू का मतलब क्या होता है कि अगर मैं एक एक के कॉइन को उठाऊं, मैंने एक कॉइन उठाया, यहां से उठाया, यहां से उठाया, सर मैंने सारे एक एक के कॉइन उठा लिए, तो कुल मेरे पास ग्यारह रुपए आए। मैं पचास पचास पैसे के कॉइन उठाऊं, कलेक्ट करूं, कलेक्शन बनाऊं, तो तेरह रुपए आने चाहिए। अगर मैं पच्चीस पैसे के कॉइन उठाऊं तो छह रुपए आने चाहिए। आप खुद समझो बेसिक सी, एक एक रुपए के, जब एक एक रुपए के, मैं आपसे बोलूं कि आपके पॉकेट में एक एक रुपए के कॉइन है, केवल एक का कॉइन है और कुल ग्यारह रुपए हैं, वैल्यू ग्यारह है, तो आप बोलोगे कि नहीं सर मेरे पास ग्यारह कॉइन है, मतलब नंबर ऑफ कॉइन ग्यारह है। कमेंट करो यस और नो, क्या है क्लियर हुआ फटाफट, हाँ है ना? अब देखिए पचास पैसे, एक रुपए में कितने पचास पैसे होते हैं बच्चा? दो पचास पैसे, फिफ्टी पैसे यहां, फिफ्टी पैसे यहां होते हैं या नहीं? तो एक रुपए में दो पचास पैसे होते हैं। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि पचास पैसे के कॉइन है और टोटल तेरह रुपए है, थर्टीन रुपीज है, तेरह रुपए है, तो पचास पैसे कॉइन में तेरह रुपए है, तो आप कितने नंबर्स हुए? तो आप जानते हैं पचास पैसे में डबल हो जाता है। जैसे मैं आपसे बोलूं मेरे पास दो रुपए हैं और पचास पैसे के कॉइन है, तो एक पचास पैसा, दूसरा फिफ्टी पैसे, तीसरा फिफ्टी पैसा, चौथा फिफ्टी पैसा, हुए कि नहीं? वन रुपीज, वन रुपीज, एक और एक दो। कमेंट करो तो जब मैं आपसे बोलता हूं कि 50 पैसे के नंबर वन टू थ्री फोर दो रुपए हैं, इसका मतलब चार कॉइन होंगे। अगर ये समझने में प्रॉब्लम हो रही है तो करते क्या है, डबल कर दिया करो। तेरह का डबल छब्बीस, दो का डबल चार, तो आप बोलोगे कुल मिलाकर छब्बीस नंबर्स हैं। एक रुपए में कितने पच्चीस पैसे होते हैं बच्चा? चार। फिर twenty five, twenty five, twenty five, twenty five, तो कितने हो गए? चौबीस। कमेंट करिए यस और नॉट, क्या क्लैरिटी है? तो ये हो गए आपके सिक्सटी वन। तो एक्चुअल में यही रिप्रेजेंट कर रहा है किसको? Six one zero, that is the ten times number of coins of each type. तो नंबर ऑफ कॉइन इसका टेन टाइम्स वन वन जीरो, इसका टेन टाइम्स टू सिक्सटी, इसका टेन टाइम्स टू फोर्टी। कमेंट करो फटाफट, one one zero, one sixty, two sixty. Comment करो, क्या क्लैरिटी है, यस और नॉट? क्या क्लैरिटी है फटाफट बताइए। क्या चलें आगे? मजेदार क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन और देखना बच्चा, उसके बाद कुछ नया देखेंगे। आइए एक क्वेश्चन और देखना, आओ समझो। नंबर वन देखो, a bag contains one rupees twenty five पैसे एंड फिफ्टी पैसे कॉइन। एक बैग में एक रुपए पच्चीस पैसे और पचास पैसे कॉइन है। Point number one, the ratio of the their value is two ratio five ratio nine. उनकी वैल्यू का ratio दो अनुपात पांच अनुपात नौ है। वैल्यू दोबारा देखो ध्यान से, and the number of coin, total number of coin कितने हैं बैग में? चार सौ अस्सी। तो मैं बना लेता हूं, सारा कुछ इसी का गेम है। टोटल नंबर ऑफ कॉइन है चार सौ अस्सी। कमेंट करो यस और not. That is the numbers of coin, numbers of coins. हाँ है ना, इट इज क्लियर। अब आप बोलोगे एक रुपए पच्चीस पैसे और पचास पैसे, तो two ratio five ratio nine, ये है वैल्यू। ठीक है, कन्वर्ट कर लें, वही पुराना फंडा, नथिंग न्यू, आराम से सॉल्व कर सकते हो। एक रुपए के कॉइन है, दो वैल्यू है, दो रुपए है तो दो कॉइन हुए, तभी तो हो गई। अरे सिंपल सा फंडा, वन में वन की मल्टीप्लाई, पचास पैसे में दो की मल्टीप्लाई, पच्चीस पैसे में चार की मल्टीप्लाई, कहानी खत्म। तो पच्चीस पैसे में चार, फाइव फोर जा ट्वेंटी, पचास पैसे में दो, नाइन टू जा एटीन, तो आप बोलेंगे दस, बीस, तीस, चालीस। एक्चुअल में कितना है?
Twelve times, comment करो, पूछा है number of coins of each type, तो ट्वेल्व टाइम्स ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर। अगर वैल्यू पूछे तो ये होगी, अगर कॉइन पूछे, जैसे इसने कॉइन पूछा तो यहां हो गया, नंबर्स पूछे तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, आप बोलोगे twelve to forty, twelve twelve eight जा एटीन इंटू ट्वेल्व, मल्टीप्लाई करके आंसर। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, क्या क्लैरिटी है, कोई डाउट किसी को? कमेंट करें फटाफट। नंबर टू, चलते हैं आगे। अब बच्चा हम नेक्स्ट करने जा रहे हैं अपना कुछ नया टाइप के क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। इक्वलिटी विद के कर चुके हैं बच्चों, ठीक है ना, आप शुरू से देखना, इक्वलिटी विद के हम कर चुके हैं। कुछ बेसिक क्वेश्चन ले लेते हैं बच्चा, कभी कभी क्वेश्चन बेसिक क्वेश्चन से पूछ लिया जाता है, कभी कभी देख लेते हैं क्वेश्चन कैसे आता है, ठीक है ना, ये बात देख लेते हैं। होता क्या है, कुछ चीजें किसी भी कंपटीशन में कुछ चीजें थोड़ा ध्यान रखने वाली भी होती हैं। कंप्लीटली आप सोचते हैं कि प्योर लॉजिकल पेपर होगा तो कभी कभी ध्यान रखने बेस पर भी क्वेश्चन देता है। जैसा मैं फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्टार्ट करने जा रहा हूं, जैसे ratio proportion में ये बहुत ज्यादा है कि मीन प्रोपोर्शनल कैसे कहते हैं, थर्ड प्रोपोर्शनल कैसे कहते हैं, फोर्थ प्रोपोर्शनल कैसे कहते हैं, इन सब पे ये सब चीजें आइए डिस्कस करते हैं क्या कहना चाह रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए, ये तो सभी जानते हैं A ratio B C ratio D, ऐसे कहीं लिखा हो that means क्या होता है, ये चारों प्रोपोर्शनल में है। That means ए का जो बी से ratio होगा वही सी का डी से होगा। That is clear और नॉट, हाँ या ना, क्या क्लैरिटी है ये बताइए फटाफट। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि फर्स्ट प्रोपोर्शनल कहलाता है ये, that is the first proportional, ये कहलाता है सेकंड प्रोपोर्शनल, ये कहलाता है थर्ड प्रोपोर्शनल, ये कहलाता है फोर्थ प्रोपोर्शनल। कमेंट करो हाँ या ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो अगर मैं आपसे बोलूं फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, तो फर्स्ट प्रोपोर्शनल अगर मैं आपसे बोलूं, पहले मैं जैसे थर्ड प्रोपोर्शनल वाले क्वेश्चन कर लेता हूं, ये मीन प्रोपोर्शनल वाले बच्चा दोनों क्वेश्चन। जैसे ये देखो, ये क्वेश्चन है थर्ड प्रोपोर्शनल पूछा है उसने, तो मैं इसको सॉल्व करता हूं। थर्ड प्रोपोर्शनल निकाल रहा है, तो नाइन और ट्वेंटी सेवन का थर्ड प्रोपोर्शनल क्या होगा, नाइन और ट्वेंटी सेवन का थर्ड प्रोपोर्शनल। तो आप बोलोगे नाइन और ट्वेंटी सेवन का थर्ड प्रोपोर्शनल, इसका मतलब अगर ये ए है और ये बी है और ये वो सी है, थर्ड प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है बच्चा, कि जो शुरू के दो ratio का ratio होगा, मतलब जो शुरू के दो डिजिट का ratio होगा, जो इन दोनों का ratio है वही इन दोनों का ratio होना चाहिए, that is called proportional.
अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई करती है that means these numbers are proportionals. तो 9 और 27 का जो ratio है वही 27 और सी का जो ratio होगा, 9 थ्री जा 27, 27 थ्री जा 81। कमेंट करिए यस और not, it is clear और नॉट, हाँ या ना। क्या क्लैरिटी है, क्या क्लैरिटी है, फटाफट बता दीजिए। That is the third proportional. ये क्वेश्चन और ले लेते हैं, कुछ बच्चों को इसमें डाउट होता है, बहुत आसान चीजें हैं। तो थर्ड प्रोपोर्शनल, फोर्थ प्रोपोर्शनल, या मैं जैसे ऐसे बोलूं 10, 12, 15 और ये ए बी सी और D, then find the fourth proportional, ऐसा बोल देता कभी कभी, फाइंड फोर्थ प्रोपोर्शनल। ठीक है बच्चा, कैसे निकालते, ध्यान से देखिए। Number 1, find fourth proportional. तो फोर्थ प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हुआ, जो 10 का 12 से ratio है वही 15 का क्वेश्चन मार्क डी से ratio है। 5 2 जा 10, 5 3 जा 12, 5 3 15, 2 6 जा 12, 6 3 जा 18। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट। क्या क्लैरिटी आई, क्या क्लैरिटी आई? ऑप्शन नंबर ये तो हमने अपने आप से लिया। क्या क्लैरिटी है इसमें, फटाफट कमेंट कर दो। तो these numbers called proportional, अगर ये नंबर प्रोपोर्शनल में है तो। लेकिन एक वर्ड आता है, जैसे क्वेश्चन आपके सामने लिखा है, मीन प्रोपोर्शनल किसे कहते हैं, फाइंड द मीन प्रोपोर्शनल। तो बच्चा ए और बी का जो मीन प्रोपोर्शनल है, एमपी मीन प्रोपोर्शनल, ये होता है under root A B. Comment करो फटाफट यस और नॉट, क्या क्लैरिटी है? तो अगर मैं बोलूं 100 और 625 का मीन प्रोपोर्शनल कितना होगा, तो 100 का होगा 10, 625 का होगा 25, अंडर रूट निकाल लिया, दैट इज 250। कमेंट करो फटाफट यस और नो, कमेंट करिए, क्या क्लैरिटी है सबको, हाँ या ना, फटाफट कमेंट कर दो। तो बहुत जरूरी है एक एक पॉइंट को समझना, अच्छे से देखना किस तरह से प्रोपोर्शनल काम करता है। ठीक है बच्चा, तो ये बेसिक सी चीजें हैं, कोई ज्यादा टफ चीजें नहीं है, लेकिन अगर आपको नॉलेज नहीं है तो बच्चा टफ भी है ये, अगर नॉलेज है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यस और नॉट। एक कभी आता है proportion बेस्ड क्वेश्चन, कभी कभी ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं बच्चा, देख लेते हैं इसको फटाफट। Proportion based question, A is inversely proportional to the cube of B. A is inversely proportional, तो आप बोलो A is inversely proportional to the cube of B, ऐसे दे रखा है क्वेश्चन में, ध्यान से समझना इस चीज को। Number 1, A is inversely proportional to the cube of B.
A equal to three then B equal to two. यदि a बराबर तीन हो, a equal to three तो b बराबर दो होगा, तो b की वैल्यू क्या होगी if a equal to eight by nine. बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। क्या क्लैरिटी हुई सबको? कमेंट करिए कैसे करें इस क्वेश्चन को, कोई बताएगा मुझे फटाफट? कोई इस टाइप के क्वेश्चन को बताएगा किस तरह से सॉल्व किया जाए? यस और नॉट, किस तरह से सॉल्व किया जाए? आइए, तो आप बोलोगे इस प्रोपोर्शनल के साइन को हटाते हैं। जब भी ये प्रोपोर्शनल होता है a equal to K upon B की पावर तीन, कमेंट करो यस और नॉट, हाँ या ना। क्या ये क्लैरिटी है? A equal to be की power, a equal to K upon B की पावर, क्योंकि जब भी ये प्रोपोर्शनल हटता है कोई कांस्टेंट आता है। तो आप बोलोगे a की वैल्यू है थ्री, k b की वैल्यू दो, टू की पावर थ्री एट, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। क्या यह क्लैरिटी है कि k बराबर ट्वेंटी फोर है? हाँ या ना, कमेंट करो फटाफट। क्या क्लैरिटी है? यस और नॉट? तो a बराबर एट बाई नाइन है, तो a equal to K upon B की power three, a equal to eight by nine है तो k बराबर है ट्वेंटी फोर, तो b की वैल्यू क्या होगी? कमेंट करो। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, नाइन थ्री जा twenty seven equal to B की पावर तीन, b equal to twenty seven का under cube, b equal to three. बताइए, बोलो फटाफट, फरमाइए, क्या ये क्लैरिटी है सबको? हाँ जी, चले आगे। I think सबको क्लैरिटी है, कोई ऐसा नहीं है जिसमें इसमें कुछ प्रॉब्लम हो। एक क्वेश्चन और लेते हैं बच्चा इस बेस पर, एक क्वेश्चन और लेते हैं। ए इज, क्वेश्चन का स्टेटमेंट है, A is inversely proportional to the cube root of B. A B के क्यूब रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ए जो है बी के क्यूब रूट के, क्यूब रूट का मतलब क्या होता है ये, ए बी के क्यूब रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ए बराबर छह है तो बी बराबर आठ है, क्वेश्चन में गिवन है। A equal to six then B equal to eight, तो बताना है बी की वैल्यू क्या होगी, ए बराबर थ्री। तो प्रोपोर्शनल का साइन हटाएँ, के अपॉन बी का अंडर क्यूब थ्री। कमेंट करो हाँ या ना।
ए बराबर सिक्स है, बी की आठ है, आठ का अंडर क्यूब दो, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो के की वैल्यू हो गई ट्वेल्व। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट। अब आगे चलते हैं, सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को, कैसे सॉल्व करें। तो ए इक्वल टू के मतलब ट्वेल्व और बी का अंडर क्यूब पूछा है, ए बराबर थ्री तो बी की वैल्यू क्या होगी? थ्री फोर जा ट्वेल्व, बी का under cube is equal to four, B is equal to sixty four. Comment करो यस और नॉट। फरमाइए, क्या क्लैरिटी है सबको? फटाफट बता दो, किसी भी टाइप की कोई प्रॉब्लम इसमें क्लियर है? बड़े मजेदार चीजें, ऐसा नहीं है जो प्रॉब्लम है। ठीक है बच्चा, आइए इसके बाद करते हैं इनकम बेस्ड क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन लेते हैं इनकम बेस्ड क्वेश्चन, परसेंटेज में डिस्कस करेंगे, जिसमें बहुत अच्छे से है ना, अलग अलग क्वेश्चन है, इनकम बेस्ड क्वेश्चन पे डिस्कस करने वाले हैं परसेंटेज के बेस पर। इनकम बेस्ड क्वेश्चन में अगर मैं देखूं, पहले क्वेश्चन पर नजर डालते हैं कैसा क्वेश्चन होगा। Number one, the ratio of the expenditure. बहुत ध्यान से माना, ये क्वेश्चन थोड़े से ट्रिकी है, थोड़े से जिसको बोलते हैं थोड़े से कैलकुलेटिव है। The ratio of expenditure of A B and C, A B और सी का जो एक्सपेंडिचर का ratio है फिफ्टीन फोर्टीन ट्वेल्व है, क्वेश्चन में मेंशन है। ए बी सी के एक्सपेंडिचर का ratio है फिफ्टीन फोर्टीन ट्वेल्व, पंद्रह चौदह बारह खर्चे, and their total income is fifty six hundred और कुल इनकम फिफ्टी सिक्स हंड्रेड है। Find the income of B, B की इनकम क्या होगी if they save, उनकी सेविंग 25%, 33.3% और 20% है। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट। क्या क्लैरिटी है? क्या क्लैरिटी है? यस और नॉट, कमेंट करिए। तो आप बोलोगे एक्सपेंडिचर दे रखा है और एक्सपेंडिचर बच्चा कितना है 15 14 12। कमेंट करो ए बी और सी का एक्सपेंडिचर, टोटल इनकम दे रखी है इतनी। अब देखो ना, समझने वाली बात है, अब ये लॉजिकल है, प्योर एंड प्योर लॉजिकल। पहली बात तो आपको फ्रैक्शन पे कमांड होनी चाहिए। ये बना रहा है वन बाई फोर, ये बना रहा है वन बाई थ्री और ये बना रहा है वन अपॉन फाइव। पहली रिक्वायरमेंट तो भैया फ्रैक्शन पे कमांड होनी चाहिए। आपकी फ्रैक्शन पे कमांड नहीं है तो ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट करा सकता है।
रिक्वायर नंबर टू, जब ये बोलते हो इनकम वन बाई फोर है, वन बाई फोर का मतलब क्या होता है? ये सेविंग्स है। तो चार रुपए में से एक रुपए सेव करता है तो खर्चा कितना करता है? तीन रुपए। कमेंट करो यस और नॉट. तो एक्सपेंडिचर कितना हो गया? तीन रुपए। तो इनकम कितनी हो गई? तीन है पंद्रह, फाइव टाइम्स, तो इनकम इसका फाइव टाइम्स बीस रुपए। पहले बताइए फटाफट, थोड़ा बहुत क्लैरिटी आई मैंने क्या लिखा है? वन बाई फोर, चार रुपए अगर वो कुल इनकम कमाता है तो एक रुपए बचाता है, तीन रुपए खर्च करता है, तीन ही पंद्रह है फाइव टाइम्स, तो इनकम है फोर का five time. One by three, तीन रुपए में से एक रुपए बचा, दो रुपए खर्चा, सात इक्कीस। कमेंट करो फटाफट। थ्री इनकम है, एक सेविंग है, दो खर्चा है, एक्चुअल में ये है सेवन टाइम्स। ये है वन बाई फाइव, पांच में से एक खर्चा एक बचा, चार, थ्री टाइम्स पंद्रह। कमेंट करो क्या क्लैरिटी है। टोटल कितना हो गया? Two four five, fifty six. बताइए टोटल एक्चुअल में है कितना? टोटल एक्चुअल में है fifty six hundred, that is the hundred times. The ratio of total income पूछा है तो टोटल इनकम बच्चा ये रही, ये टोटल इनकम ही तो है। तो अलग अलग पूछा है बी की, तो इसकी टोटल इनकम हंड्रेड टाइम्स टू थाउजेंड, इसकी भी hundred times two one double zero, इसकी भी hundred times one five double zero. Comment करो, बताइए क्या क्लैरिटी हुई, थोड़ा बहुत कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं? कमेंट कर दो फटाफट, यस और नॉट. बड़ा अच्छा कंसेप्ट है लेकिन थोड़ा सा कंसेप्चुअल है, समझना होगा थोड़ा सा। क्या ये क्लियर है? फटाफट बताइए, चलें आगे। ठीक है बच्चों, आई थिंक क्लियर है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। चलें एक क्वेश्चन और ले लें ऐसे ही बेस पर, हो जाएगा, कोई ज्यादा वो नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत मजेदार क्वेश्चन है, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। आइए थोड़ा क्वेश्चन लाते हैं मिक्स वाले। ये क्वेश्चन आई थिंक थोड़े बहुत हो गए थे, जो नहीं हुए थे वो आप देख लेते हैं, कुछ हो भी गए थे ना बच्चों, ये नहीं हुए तो उनको देख लेते हैं। आइए समझिए, जैसे two ratio one, two raise to की power one point five upon two raise to की पावर जीरो पॉइंट फाइव, इसका पूछ रहा है ratio कितना होगा। नंबर वन, तो आप बोलते हो x की पावर a अपॉन x की power b, that means x की power a minus b. Comment करो यस और नॉट.
टू रेस्ट की पावर 1.5 माइनस के 0.5, टू रेस्ट की पावर 1, माने यहां तो 1 ही बचा, कुछ बचा ही नहीं। तो टू रेस्ट की power 1.0 upon 1, that mean two ratio one. Comment करो क्या क्लियर है, फटाफट बताइए, यस और नॉट। क्या ये फटाफट क्लैरिटी आई इसमें? चलो एक क्वेश्चन और लें ऐसा, आओ। What must be added to the number 10, 20, 30, 50 so that the sums are proportional? उनका sums का मतलब numbers are जो है proportional हो। 10 20 में क्या जोड़ दें, वो 10 20 30 और 50 में हम क्या ऐसा ऐड कर दें जो नया नंबर है वो प्रोपोर्शनल। तो देखो जब भी ऐसा नया क्वेश्चन आ जाए ना, ध्यान रखना ऐसे किया करो, जो कॉमन है मतलब जो इसी कैटेगरी का है, जैसे जीरो है सब में तो 10 ऐड करो, प्लस के 10 अगर जोड़ेंगे होगा 20, प्लस के 10 ऐड करें हो जाएगा बच्चा 30, प्लस के 10 ऐड करें हो जाएगा बच्चा 40, प्लस के 10 ऐड करें बच्चे हो जाएगा 60। कमेंट करो तो 20 का जो 30 से ratio है वही 40 का 60 से ratio है, तो ये भी टू ratio थ्री है, ये भी टू ratio थ्री है। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, क्या क्लैरिटी है? तो राइट आंसर कितना हो गया 10। तो बच्चों यहां ये आपकी क्लास थी, हमने ratio and proportion लगभग खत्म कर दिया है। अगर कुछ और बचा होगा तो हम नेक्स्ट क्लास में कर देंगे। I think ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम, मैं आपको बता दूं, कुछ बच्चों को, कुछ बच्चे पूछ रहे थे सर कि Adda247 CLAT के लिए, आप जानते हैं बच्चा हम आपको, हम जाने जाते हैं अपने दमदार कंटेंट के लिए और उसी कंटेंट पे डेली हम वर्क करते हैं और उस कंटेंट को और स्टैंडर्ड बढ़ाने के लिए और लेवल बढ़ाने के लिए। तो बच्चों यहां आना है Adda247, आप ऑल कोर्सेज में आएंगे। जैसे आप ऑल कोर्सेज में आएंगे बच्चा अंडर ग्रेड वाले में Law Entrance Exam CLAT, CLAT में जैसे ही आप आएंगे बच्चा क्लैट अचीवर्स बैच है हमारा अचीवर्स प्लस, तो आप यहां पर देखेंगे पूरा पूरा आपको एक तरह से सब कुछ है। आपको 20 टेस्ट सीरीज मिल रही है जिसकी सेपरेट वैल्यू बहुत ज्यादा है, 148 ई बुक्स, 250 आवर्स की प्लस लाइव क्लासेस हैं, इंक्वायरी नंबर आपका यहां मेंशन है, एक एक चीज डिटेल है बच्चा। पूरा स्टडी प्लान के लिए आप यहां क्लिक कर सकते हैं, पूरा 20 लेंथ, 20 प्लस फुल लेंथ, एक एक डेटा है बच्चा, बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है। तो आपको यहां आना है, क्लिक करना है बाय now पे। तो यहां पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे बाय now पे, आप बोलेंगे that is the Y six nine six S, Y six nine six. जैसे ही आप अप्लाई करते हो बच्चा आपको 77% का ऑफ मिल जाएगा। तो बिल्कुल भी डिले ना करिए और वाई सिक्स नाइन सिक्स अप्लाई करिए। ठीक है बच्चों, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। Tata bye bye.